नमस्ते दोस्तों, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण और जानने लायक टॉपिक पे बात करेंगे। दमा क्यों होता है, asthma के क्या-क्या कारण हैं और बचाव कैसे करें। आइए इस रेस्पिरेटरी कंडीशन को समझते हैं और सीखते हैं इससे बचने के कुछ कारगर तरीके। सबसे पहले दोस्तों, हमें समझना होगा कि दमा क्या होता है। Asthma एक chronic respiratory condition है जिसमें एयरवेज नाराज हो जाते हैं और श्वास लेना मुश्किल हो जाता है। दमा के कारण आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम के एयरवेज में इन्फ्लेमेशन होता है, जिससे उच्चतम मात्रा में म्यूकस बनता है और एयरवेज छोटे हो जाते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि सांस लेने में मुश्किलें, गैसेस और धूल के कारण, इन्फेक्शन या एलर्जी, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का हमला, विरासत। दमा में इन्फ्लेमेशन के कारण एयरवेज को सुकून नहीं मिलता, जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाता है। वायुमंडल में धूल, धुआं और कच्चे प्रदूषण आसमानी हवा में हो सकते हैं, जिनका सीधा असर रेस्पिरेटरी सिस्टम पर होता है। इन्फेक्शन या एलर्जी के कारण भी एयरवेज में इन्फ्लेमेशन हो सकता है। पोल्यूशन, एलर्जेंस जैसे कि पॉलन और डस्ट माइट्स, ये सब asthma को ट्रिगर कर सकते हैं। कई बार माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का हमला भी दमा को बढ़ा सकता है। कई बार यह जेनेटिक भी हो सकता है। अगर आपके परिवार में पहले से किसी को asthma है तो बच्चों में भी हो सकता है। Asthma से बचने के लिए नियमित ध्यान रखना और उपयुक्त इलाज करवाना महत्वपूर्ण है। दमा होने के कई कारण हो सकते हैं। कुछ मुख्य कारण है जैसे कि genetic factors, environmental pollution, weather conditions, allergies, तंबाकू का सेवन, सेडेंटरी लाइफस्टाइल। अगर किसी के परिवार में पहले से ही किसी को दमा है तो उसके बच्चों को भी इसका खतरा बढ़ जाता है। वायुमंडल में धूल, धुआं और विभिन्न प्रदूषण कारकों के संचरण के कारण व्यक्ति दमा का शिकार हो सकता है। धूप और बर्फ के कारण ठंडी हवा, धूप, बर्फ या बारिश के कारण भी दमा का होना संभावना है। खानपान में या आसपास के प्रदूषणों से उत्पन्न होने वाली भी एलर्जीज दमा को बढ़ा सकती हैं। स्मोकिंग और तंबाकू का सेवन दमा के लक्षणों को बढ़ा सकता है। यदि बच्चा युवा आयु में किसी प्रकार की धूल या प्रदूषण का संपर्क करता है तो यह दमा को बढ़ा सकती है। आरामदायक लाइफस्टाइल, बैठे रहना और कम शारीरिक गतिविधि भी दमा को बढ़ा सकती है। ये कारण व्यक्ति को दमा के ग्रोथ के लिए सेंसिटिव बना सकते हैं।
और उचित देखभाल और उपचार के माध्यम से इस स्थिति को संभाला जा सकता है। दमा से बचाव के लिए यहाँ कुछ उपाय हैं। एलर्जीज का पता लगाएं। यदि आपको किसी फूड प्रोडक्ट्स, पोल्यूशन या और किसी चीज से एलर्जी है तो उससे बचने के लिए उचित कदम उठाएं। प्रदूषण से बचाव। एटमॉस्फेयर में मौजूद पोल्यूशन से बचने के लिए हमेशा एक स्वच्छ और ताजगी भरी जगह पर रहें। धूप और बर्फीले मौसमों में यह सुनिश्चित करें कि आप अपने चेहरे को ढक कर रखें और कोल्ड कंडीशंस में अलर्ट रहें। एक स्वस्थ आहार और रेगुलर एक्सरसाइज जैसे कि वॉकिंग या स्विमिंग एयर सर्कुलेशन को इंप्रूव करता है और लंग्स को स्ट्रेंथन करता है। इससे दमा की संभावना कम हो सकती है। दवाओं का सही तरीके से उपयोग। यदि डॉक्टर ने कोई दवाएं या इन्हेलर प्रिस्क्राइब्ड की हैं तो उन्हें नियमित रूप से और सही तरीके से उपयोग करें। पर्यावरण की सफाई। अपने आसपास के पर्यावरण की सफाई का ध्यान रखें ताकि आप प्रदूषण से बच सकें। इसमें इंक्लूड हैं clean air filters, avoiding smoking areas और रेगुलर क्लीनिंग। योग और ध्यान का अभ्यास करना भी दमा को कंट्रोल में रखने में मदद कर सकता है। ये कुछ आम उपाय हैं जो दमा के खिलाफ बचाव करने में मदद कर सकते हैं। हालांकि आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और उनके दिए गए उपायों का पालन करना चाहिए। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है asthma मैनेजमेंट। रेगुलर चेकअप्स और एज़मेटिक कंडीशंस के साइंस का अवेयरनेस रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज हमने देखा कि asthma क्यों होता है और इससे बचने के क्या-क्या तरीके हैं। ये एक मैनेजेबल कंडीशन है, बस सही समझ और केयर के साथ। अगर आपको या आपके किसी दोस्त को asthma है तो रेगुलर चेकअप्स और प्रिकॉशंस से आप स्वस्थ रह सकते हैं। ये रहा आज का lecture. मुझे उम्मीद है कि आपको informative लगा होगा। अगर आपको और कुछ जानना है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। हम मिलेंगे अगले lecture में। धन्यवाद।